Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूं जिसको आप लेंगे तो आपकी बरसों पुरानी खांसी, छाती में जो जकड़न होती है सीने में, वो ठीक हो जाएगी और बलगम जो जमा रहता है ना वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। क्योंकि आजकल सर्दियां हैं, सर्दियों में सभी को खांसी जुकाम रहता ही रहता है और बच्चे बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो हम क्या करते हैं, दवा लेते हैं। तो दवा ना लेकर आप ये देसी नुस्खा आजमाएं, बहुत ही कारगर है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करते हैं तो मेरा हौसला बढ़ता है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हमें लेनी है काली मिर्च। काली मिर्च एंटीऑक्सीडेंट होती है और गले के लिए बहुत ही अच्छी होती है और इसे हम चाय में डाल के भी पीते हैं। तो इसका यूज आप इस रेमेडी में करेंगे और ये जो रेमेडी है ना, ये सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बनेगी। तो चलिए बनाते हैं। और ये सारी चीज़ें हमारे किचन में लमसम होती ही होती हैं। तो देखते हैं क्या-क्या इसमें पड़ता है। तो अभी हम यहाँ पे करीब एक छोटा चम्मच ले लेंगे काली मिर्च। तो अगर आपकी काली मिर्च थोड़ी सी बड़ी है तो आप आधा चम्मच लें, क्योंकि मैं यहाँ पे इसे थोड़ी क्वांटिटी में बना रही हूँ। और फ्रेंड्स, हमें इसे इस तरह से पीस लेना है। तो आप ये काम इमामदस्ते में भी कर सकते हैं और जिसमें हम अदरक कूटते हैं उसमें भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास वो नहीं है तो मैं आज इसको इस तरह से चकले पे पीस के आपको दिखाऊंगी। इस पे भी बहुत ही आसानी से पिस जाता है और हमें काली मिर्च को बहुत अच्छे से पीस लेना है। और काली मिर्च रखी हुई ना यूज करें, ये आप ध्यान रखें, वरना उसका इफ़ेक्ट इतना ज़्यादा नहीं होगा। तो काली मिर्च को आप फ्रेशली मंगाएं और इस तरह से आप उसको खुद ही पीसें। इस तरह से देखिए, इसको कूटना नहीं है, पीसना है, मतलब इसको दरदरा नहीं रहने देना है। तो इसका हम अच्छा सा पाउडर बना लेते हैं। तो इमाम दस्ते में ये बहुत ही आसानी से पिस जाती है। तो ऐसे भी पीसेंगे तो भी पिस जाएगी। तो आप थोड़ा-थोड़ा इस तरह से लेके पीस सकते हैं। तो मैं आपको देखिए पीस के भी दिखा रही हूँ, क्योंकि जो भी हम ठान लेते हैं मन में वो होके ही रहता है, क्योंकि ऐसा कोई काम नहीं है जो हम सोचे और हो ना। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से पीस लिया है, ये देख रहे हैं, इस तरह से महीन होना चाहिए। और अगर ये दरदरा रहेगा ना तो जब हम इसको खाएंगे तो ये हमारे मुंह में आएगा, फिर वो अच्छा नहीं लगेगा, कड़वा लगेगा। और बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चे तो बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। तो हमें इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। और एक बात और है कि आपको इसे मिक्सी में नहीं पीसना है।
तो इसलिए मैंने इसको इस तरह से पीसा है। अब अगली चीज़ है जो हमें इसमें मिक्स करनी है तो ये आराम से आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे मिल जाती है तो इसे पीपली बोलते हैं। तो ये पीपली भी खांसी में बहुत ज़्यादा असरदार है। तो यहाँ पे आपको थोड़ी लेनी है, बस सात से आठ इसके जो दाने हैं वो लेने हैं, थोड़े से लंबे साइज़ के होते हैं। और ये भी आपको तुरंत बनानी है तो तुरंत ही मंगानी है। मार्केट से मतलब मंगा के नहीं रखनी है और जब अगर आप इसको पहले से रखी हुई यूज़ करेंगे तो इसका असर उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो इसे भी हमें इस तरह से देखिए पीस लेना है। तो इसको पीसने में थोड़ी ज़्यादा आपको मेहनत लग सकती है। तो अगर आपके पास इमाम दस्ता है तो इमाम दस्ते में ही इसको पीस लें। बहुत ही आसानी से पिस जाएगी। और अगर फिर भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो आप इसको तवे पे थोड़ा सा रोस्ट कर लें। बहुत ज़्यादा नहीं गर्म करना है, हल्का सा गर्म कर लेंगे लो टू मीडियम हीट पे तो इसका जो मॉइस्चर है निकल जाएगा और ये आराम से पिस जाएगी। तो फ़िलहाल मैं इसे कच्चा ही पीस रही हूँ और यहाँ पे देखिए हमने इसको इस तरह से पीस लिया है। तो इसे भी हमें एकदम बारीक पीसना है और मैंने आपको पहले ही बताया कि ये सारी चीज़ें हमें मिक्सी में बिल्कुल नहीं पीसनी है। इमाम दस्ते में पीसिए या आप इस तरह से चकले पे पीस सकते हैं। तो आज मैंने अपने चकले को इमाम दस्ता बना लिया है। तो देखिए इसको मैंने इस तरह से पीस लिया है और आप ये जो रेमेडी है इसको बना के रख सकते हैं और आप इसे कभी भी यूज कर सकते हैं और आपको इसे कैसे खाना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। और आप इसे बच्चों को कैसे दें, कितना दें, कितनी क्वांटिटी में दें, कितने साल के बच्चों को आपको इसे देना है और कितने साल के बच्चों को नहीं देना है। क्योंकि यहाँ पे जो ये पीपली है थोड़ी गर्म होती है और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बच्चों को दे देंगे ना तो ये नुकसान भी कर सकती है, खुश्की हो सकती है गले में और इसीलिए हम आपको पूरी सारी जानकारी देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पीपली को भी पीस लिया है और इसे एक बाउल में इस तरह से निकाल लिया है। तो इसी में मैंने काली मिर्च का पाउडर भी निकाला है और पीपली भी इसी में मैंने निकाल ली है। तो अब चलिए इसमें मिक्स करते हैं अपना तीसरा इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे जो ये पाउडर है ना, इसको आप दोनों को इस तरह से पीस के रख लीजिए। तो आप इसे शीशी में भर के रख लीजिए, कोई कांच की शीशी है उसमें रख लीजिए। और जब भी आपको ऐसी कोई खांसी वाली प्रॉब्लम है, जुकाम है, तो आप इसको बना के खा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए अब इसमें ऐड करूँगी हनी। तो हनी को हमें यहाँ पे कितना ऐड करना है, क्योंकि आप हनी ज़्यादा मात्रा में ऐड करेंगे ना तो बच्चे भी आराम से खा लेंगे, क्योंकि हनी मीठा होता है और हनी भी खांसी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। और जब हनी के साथ ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाती हैं ना तो और ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद हो जाता है। तो पहले के ज़माने में लोग ऐसे ही बना के रख लेते थे और ये सभी को देते थे, घर में किसी को भी खांसी है, जुकाम है तो खा लेते थे और बिल्कुल भी ठीक हो जाता था, बिल्कुल भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो अभी देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो अभी मैंने यहाँ पे तीन चम्मच ऐड किया है, एक चम्मच हम और ऐड कर देंगे इसमें।
ताकि ये अच्छा खासा मीठा हो जाए और सभी इसको आराम से खा सकें। और यहाँ पे देखिए अब इसको मैंने मिक्स कर लिया है और अब ये तैयार है। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये नुस्खा इतना ही ज़्यादा असरदार है कि आपकी जो खांसी है पल भर में ठीक हो जाएगी। और आपको ये खाने आना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा होता है तो सभी इसको नहीं खा पाते हैं। तो आप इसको थोड़ा सा खा लीजिए, मतलब जितना मैं बताऊंगी उतना ही बच्चों को देना, उतना ही आप इसको खाना, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है। दिन में कितनी बार लेना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए जो चम्मच से मैं मिक्स कर रही थी ना, वो चम्मच थोड़ा सा बड़ा है और अभी ये चम्मच मैंने लिया है जो टीस्पून है, छोटा चम्मच है। तो ये वन फोर्थ टी स्पून हमें लेना है और ये हमें छोटे बच्चों को देना है। तो छोटे बच्चे कितने? पाँच साल के ऊपर के बच्चे। पाँच साल के नीचे के बच्चों को आप ये नहीं देंगे, ये नहीं देना है। और ये करीब आपके पंद्रह सोलह साल के बच्चे हैं ना, उनको आप आधा टीस्पून दे सकते हैं। और अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम है तो आप एक चम्मच ले सकते हैं, मतलब एक टीस्पून। एक टीस्पून बड़े लोग लेंगे और पंद्रह से सोलह या फिर अठारह साल के बच्चे हाफ टी स्पून और पाँच साल के ऊपर के बच्चे वन फोर टी स्पून। और छोटे बच्चों को हमें ये नहीं देना है, मतलब पाँच साल के नीचे के बच्चों को हमें नहीं देना है। और देना कितनी बार है, आप ये दो टाइम ले सकते हैं, सुबह और शाम। तो इसको इस तरह से स्पून में लेकर चाट लीजिए। उसके बाद आपको पानी नहीं पीना है, इतना आप ध्यान रखें। पानी को आपको करीब एक आधा घंटे तक बिल्कुल भी पीना नहीं है। फिर आप देखेंगे ये आपकी जो खांसी है ना चुटकियों में ठीक हो जाएगी। जितना भी आपका जमा हुआ बलगम है बहुत ही आसानी से निकल जाएगा और आपको मेडिसिन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खांसी जुकाम सभी में बहुत असरदार है। तो अगर रेमेडी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।